Hey guys, what's up, this is this side from AutoCops और आज मैं आपके लिए एक बहुत ही स्पेशल आई ट्वेंटी लेकर आया हूँ। ये एक मेरे काफ़ी अच्छे फ्रेंड की आई ट्वेंटी है जिसका नाम स्टार्टल रखा है उसने। ये स्टार्टल के पीछे क्या लॉजिक है अब ये तो मुझे नहीं पता, बट डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा ज़्यादा नाम है ये। अब रही बात इस गाड़ी के अंदर काफ़ी हद तक बहुत तरह की मॉडिफिकेशन हो चुकी हैं जो आप देख ही रहे होंगे। मैं एक वो छोटे से वॉक अराउंड में आपको दिखा रहा हूँ। इस गाड़ी के अंदर बहुत सारे और अच्छे से अच्छे और नेक्स्ट लेवल मॉड्स हो रखे हैं। इस मॉड्स की लिस्ट बहुत लंबी है, बट डेफिनेटली मैं आप इस वीडियो में हर एक मॉड कवर करूँगा, तो मेक श्योर आप ये वीडियो एंड तक देखिए। So without any further ado, let's get right into this video and make sure to hit the like button because ये गाड़ी की मॉड लिस्ट बहुत ही ज़्यादा लंबी होने वाली है और I think आपके लाइक्स भी उतने ही ज़्यादा होने चाहिए because ये गाड़ी वो उतने उतने नंबर्स के लाइक डिजर्व करती है। So guys, without any further ado, let's get right into it. Okay okay, तो गाइस सबसे पहले मैं बात करता हूँ गाड़ी के फ्रंट लुक की। गाड़ी के अंदर सबसे ज़्यादा जो हाईलाइटिंग फीचर है, जो मेरा पर्सनल बहुत फेवरेट है इस गाड़ी के अंदर, वो आपको देखने को मिल जाएगी इसकी मेश ग्रिल। ये मेश ग्रिल की फिटिंग काफ़ी कस्टम तरीके से करी गई है और यहाँ पे आपको इस मेश ग्रिल के अंदर टो बेल्ट भी देखने को मिल जाएगी। अब कुछ लोग ये शो के लिए लगवाते हैं, कुछ लोग ये फंक्शनैलिटी के लिए लगवाते हैं, but considering this car is not an S U V, तो ये प्रॉपर लुक्स की ही लुक्स के लिए ही लगाई गई है। अब इस मेश ग्रिल के अंदर आपको काफ़ी कुछ लाइक इसकी फिटिंग, अब मैं आपको ये एडवाइस करूंगा कि आप जितने अच्छे इंस्टॉलर से करवा सकते हैं उतने अच्छे इंस्टॉलर से करवाएं, because इसकी फिटिंग बहुत लूज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। अब इस गाड़ी के आगे जो और बहुत सारे मॉड्स हो रखे हैं इस गाड़ी के अंदर, वो आपको दिख ही रहा होगा रेड हाईलाइट्स। इस गाड़ी के अंदर पूरी एक red and grey dark grey theme बनाई हुई है। ये थीम काफ़ी ज़्यादा अच्छी और अट्रैक्टिव है, अब दूर से बहुत ही ज़्यादा गाड़ी को अपीलिंग रखती है। इस गाड़ी के अंदर नीचे आपको स्प्लिटर्स देखने को मिल जाएंगे और एक कस्टम मेड स्प्लिटर है गाइज। ये वो स्प्लिटर्स नहीं है जो आपको हर एक गाड़ी में देखने को मिलेंगे या फिर ये यूनिवर्सल भी नहीं है। आपको इस गाड़ी के अंदर साथ साथ स्प्लिटर रॉड्स भी देखने को मिल जाएंगी। अगेन अगर आप लोग सोचते हो कि स्प्लिटर रॉड्स ज़रूरी होती हैं तो नहीं, एक पर्सनल चॉइस है, आप लगवाना चाहो तो लगवा सकते हो, बट डेफिनेटली ये बहुत हेल्प करती हैं कि आपके स्प्लिटर्स को होल्ड करके रखने के लिए, because अगर आपके स्प्लिटर्स फाइबर के हैं या फिर ए बी एस के हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि कभी कभार आप बारिश के मौसम में हाई स्पीड पे गाड़ी को ड्राइव करो तो वो उड़ सकते हैं। तो स्प्लिटर रॉड्स एक बहुत ही मस्त चीज़ होती है अगर आप अपने स्प्लिटर्स की प्रोटेक्शन चाहते हैं तो। तो गाइस सबसे पहले अब बात तो कर ली हमने स्प्लिटर्स की और स्प्लिटर रॉड्स की, और रही बात इसकी मैश ग्रिल की। अब इस गाड़ी के ऊपर एक बहुत ही अच्छी चीज़ हो रखी है जो आप हेडलाइट्स आपको दिख रही होगी। ये हेडलाइट्स ये ग्राफिक्स नहीं है और ना ये टेप है, ये कस्टम मेड, इसे इन्हें कहते हैं आईलिड्स। आईलिड्स बेसिकली ये बेसिकली शो के लिए ही होती हैं, इनका कोई एग्जैक्ट कोई प्रैक्टिकल पर्पस तो नहीं होता, बट डेफिनेटली आपकी हेडलाइट्स को बहुत ही ज़्यादा जो लुक है वो एनहांस कर देती हैं और एक डेविलिश टाइप लुक देती हैं।
अब बात करते हैं इन पर्पल लाइट्स की। आप सोच ही रहे होगे मैं इन पर्पल लाइट्स पे अभी तक क्यों नहीं आया हूँ, because ये ही एक बहुत ही अच्छा फीचर रहने वाला है इस गाड़ी का। इस गाड़ी के अंदर एक आर जी बी जिसे कहते हैं डीमन आई, जो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है और बहुत ही ज़्यादा फैसिनेटिंग भी है। आप इस गाड़ी का जो हेडलाइट का लुक है वो बदल सकते हैं, इसके कलर्स तक चेंज कर सकते हैं depending upon the mood you are in. अगर आपको रेड करना है तो आप रेड कर सकते हैं, अगर आप पर, पर्पल चाहें तो आप पर्पल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको ब्लू, ग्रीन, बहुत सारे एंडलेस कलर ऑप्शंस हैं जो आप इस गाड़ी के अंदर इसकी हेडलाइट्स का जो प्रोजेक्टर का कलर है वो बदल सकते हैं। तो गाइस लाइट्स की बात तो हमने कर ही ली, अब बात आते हैं इसकी लाइट्स के बारे में। लाइट्स यानी कि डीमन आई नहीं, बल्कि जो वो लाइट्स जो रात को शो होती हैं। ये जो लाइट्स होती हैं ये काफ़ी हद तक ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं, because ये जो लाइट्स हैं इस इन हेडलाइट्स के अंदर ऑटो की का प्रोजेक्टर लगा हुआ है। इन मैं आपका एक नाइट शॉट डाल दूंगा आपके लिए जस्ट फॉर the reference कि आपको एक आइडिया लग जाए कि इन लाइट्स का थ्रो काफ़ी लाइक कितना अच्छा है, और आप उसको कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हो वन टू टेन की रेटिंग देते हुए। मेरे हिसाब से तो ये इलेवन आउट ऑफ टेन है, because ये लाइट्स बहुत ही एक्सट्रीम लाइट्स हैं एंड अगर आपकी हाईवे ड्राइविंग है काफ़ी ज़्यादा तो I think ये हेडलाइट्स या ये प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। अब लोग पूछेंगे जिनकी गाड़ियों में प्रोजेक्टर नहीं लग सकते तो वो एच I D का क्या करें। ऑटो की एक बहुत ही रेनाउंड ब्रांड है और ये एच I डीज़ भी बनाती है, तो डेफिनेटली आपको एक बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा इनकी लाइट्स के थ्रू। अब बात करते हैं इसके लोअर सेक्शन के बारे में। इसके लोअर सेक्शन के अंदर आपको पर्पल डी आर एल देखने को मिल जाएंगे। ये पर्पल डी आर एल नहीं है बल्कि टेप है जो आपको कहीं भी इजीली अवेलेबल मिल सकती है। अगर आपके पास एक आई ट्वेंटी है जिसकी डी आर एल नीचे है, या फिर अगर आपका ट्वेंटी नाइनटीन वाला मॉडल है तो डेफिनेटली आपको उस मॉडल में ये चीज़ देखने को ज़रूर मिलेगी। इस मॉडल के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स भी मिल सकते हैं। If you want to go for the different type of tapes, ये आप चेंज कर सकते हो। ये बहुत ही नॉर्मल ईजिली अवेलेबल है किसी भी कस्टमाइजेशन शॉप पे। अब बात करते हैं इसके फॉग लैम्प्स में। फॉग लैम्प्स में इसके अंदर एल ई डी आपको देखने को मिल जाएगी, because ये भी एक एल ई डी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। एंड अगर अब मैं इसकी थ्रो की बात करूं तो मैं आपको अगेन एक नाइट शॉट डाल दूंगा जिसमें सिर्फ एक थ्रो दिखाया दूंगा इसका कि ये इसका थ्रो कितना अच्छा है, और वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं कि आप इस हेडलाइट को और या फिर इस फॉग लाइट को कितनी रेटिंग देना पसंद करेंगे। तो गाइस फ्रंट तो काफ़ी हद तक लंबा हो चुका है इस गाड़ी का। अब फ्रंट इतना भी छोटा नहीं करूंगा मैं, because इस गाड़ी के अंदर डेफिनेटली जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग ऑफ the video बोला था, मॉडल लिस्ट काफ़ी ज़्यादा लंबी है। अब मैं बात करता हूँ इसकी ग्राफिक्स की। ये कस्टम ग्राफिक्स बनवाए गए हैं इस गाड़ी के ऊपर। अगर आपको अच्छे से शेड दिख रहा होगा, आई मैं कोशिश करूँगा जितना मेरा फ़ोन अच्छे से शूट कर सकता है। ये एंगल अगर मैं आपको दिखाऊँ तो आपको इस एंगल में सबसे ज़्यादा विजिबल होंगे इसके ग्राफिक्स। एंड रही बात इसकी ग्राफिक्स की, तो आपको मैंने आपको बता ही दिया कि इसके आपको रेड हाईलाइट्स देखने को मिल जाएंगे। ये स्प्लिटर रेड नहीं किया होगा गाइज, ये टेप है।
ये स्प्लिटर ब्लैक कलर में आता है, जिसको टेप से, रेड टेप से, रेडियम आप रेडियम से भी करवा सकते हो या फिर एक नॉर्मल रेड टेप से भी आपको किसी भी कस्टमाइजेशन शॉप पे अवेलेबल हो जाएगी। उससे आपको, आप अपने स्प्लिटर को अगर आपके पास आपकी गाड़ी में इंस्टॉल्ड है तो आप उससे हाईलाइट करवा सकते हो। रही बात इसके सेंटर की, तो अगर मैं आपको शो करूं कि इसके अंदर जितनी भी लाइट्स हैं, जैसे बॉर्डर ऑफ the lights हैं, सारी रेड टेपिंग, जहाँ जहाँ मेरी फिंगर जा रही है सारी रेड टेपिंग हो रखी है और पूरी गाड़ी डी क्रोम है और डी बैच भी है। डी क्रोम आपको पता ही है क्या होता है कि किसी भी क्रोम के पार्ट को मतलब ब्लैक आउट कर देना। जैसे यहाँ Hyundai का लोगो कंपनी से क्रोम आता है, बट मेरे फ्रेंड हर्षित ने इस कार के लोगो को डी क्रोम कर रखा है। तो गाइस अब बात करते हैं इसकी साइड प्रोफाइल की। तो फाइनली मुझे मौका मिल गया कि मैं इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल तक पहुंच जाऊं, क्योंकि मुझे नहीं पता ये वीडियो कितनी लंबी बनने वाली है, because मैं ऑलरेडी दस मिनट या I should say सात से आठ मिनट इस गाड़ी के सिर्फ फ्रंट फ्रंट पे लगा चुका हूँ। तो गाइस आपको आपको एक सामने एक और ग्राफिक्स, ये मेरे फ्रेंड को बहुत ही ज़्यादा ग्राफिक्स का शौक है, तो आपको कहीं ना कहीं अब इस गाड़ी के ऊपर बहुत सारे अच्छे अच्छे ग्राफिक्स देखने को मिल ही जाएंगे। आपको दिख आपको दिख ही रहा होगा कि एक साइड में बहुत अच्छा सा एक कस्टम रेसिंग टाइप का ग्राफिक आपको देखने को मिला है। एंड रही बात अब इसके एलॉयज़ की, इसके एलॉय स्टॉक है फॉर the timing, मुझे नहीं पता वो कब तक स्टॉक रहने वाले हैं, बट डेफिनेटली जिस इस वीडियो तक जब मैं वीडियो शूट कर रहा था तब तो स्टॉक ही थे। हर्षित का नहीं पता कि वो अब कभी भी नेक्स्ट टाइम अब शायद एलॉयज ही अपग्रेड कर ले अपनी गाड़ी में। अब बात करते हैं इसके रेड, जैसे मैंने आपको बताया इस गाड़ी के अंदर आपको डार्क ग्रे से रेड एक्सेंट देखने को मिल जाएंगे। अगेन मैं आपको सेम चीज़ रिपीट करूंगा, जैसे डार्क ग्रे कलर है इस गाड़ी का और साथ में साथ आपको ब्लैक ग्राफिक्स और रेड हाईलाइट्स भी देखने को मिल जाएंगी। तो गाइस अब बात करते हैं इसके स्टिकर्स की। जैसे मैंने आपको बोला हाईलाइट्स तो हमने कवर कर ही ली, ये बहुत सारे कुछ कुछ फेमस इंस्टाग्राम आपको देखने को मिल जाएंगे। स्टार्टल सेवेंटी सेवन मेरे भाई का ही पेज है, so do make sure that you follow on Instagram. और जो बाकी modifying beast and team R M S आप बहुत ऑलरेडी बहुत फेमस है, तो आप मुझे उन पेजेस को डेफिनेटली जानते ही होंगे। बोर्ला एग्जॉस्ट, ये एग्जॉस्ट काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है मार्केट में, because ये exhaust one of the most famous brands में से है। इस गाड़ी के अंदर ऑलरेडी एक मफलर लगा हुआ था बोरला का, बट उसके बाद इस गाड़ी के अंदर कुछ मतलब हर्षित को चाहिए था कि मेरी गाड़ी थोड़ी और रिस्पॉन्सिव बने और थोड़ी सी और लाउड हो, तो हर्षित ने पूरी स्ट्रेट पाइप अपनी गाड़ी करा दी और इसमें एक वाल्वट्रॉनिक सिस्टम आपको देखने को मिल जाएगा। मैं साउंड डेफिनेटली मुझे पता है वाल्वट्रॉनिक सिस्टम एक बहुत ही अच्छा सिस्टम होता है एंड बहुत कम कार्स होती हैं जो एक बहुत अच्छी साउंड निकाल पाती हैं उस सिस्टम से, but this is, I am telling you, this is one of those cars which really sound good and the loudest if you can not believe me yet. I will make sure कि मैं एक वीडियो ज़रूर डालूँ जिसमें से आपको पता चल जाए कि इस गाड़ी का जो फुल पोटेंशियल है और जो जिस हाई रेव्स पे ये गाड़ी रेव करती है और जो साउंड निकालती है वो बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिव और अमेजिंग है। अब रही बात इसके टायर्स की, टायर्स जैसे मैंने आपको बता ही दिया इसके अंदर स्टॉक एलॉयज हैं, बट डेफिनेटली इसकी लुक को और इन्हांस करने के लिए आप स्टॉक एलॉयज से कितना कुछ कर सकते हैं आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाएगा। इस गाड़ी के अंदर आपको रेड कैलिपर्स देखने को मिल जाएंगे। ये पीछे आई ट्वेंटी के अंदर डिस्क नहीं आती तो इसका सिर्फ कैलिपर पीछे का जो ड्रम है वो पेंट हुआ हुआ है, और बट आगे अगर मैं आपको आगे लेके जाऊं तो आगे आपको डिस्क रेड कलर में देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ आपको इसके अंदर टायर स्टिकर्स देखने को मिल जाएंगे। Tyre stickers is basic is basically a personal choice. आपको बहुत सारे पैटर्न्स मार्केट में देखने को मिल जाएंगे।
और मार्केट में देखने को आपको बहुत बहुत आप कस्टमाइज भी करवा सकते हो अगर आप चाहो तो, डिपेंडिंग अपॉन, जैसे हर्षित ने यहाँ पे रिलैक्स बिच करके लिखवा रखा है। So it's just a personal preference, whatever you want to do you can do in this particular, if you have a good car and if you want this particular mod on your car. Okay okay, तो गाइज हमने इसके टायर्स की और इसके कैलिपर्स की जो बात करी ली, बट डेफिनेटली अब हम आगे बढ़ते हैं इसकी अगेन एक बहुत ही जिसे कहते हैं ना बहुत ही विजिबल मॉड के थ्रू, जो कह जिसे कहते हैं डीक्रोमिंग। ये हैंडल्स कुछ मॉडल्स में बॉडी कलर आते हैं और कुछ लोग क्रोम भी लगवा लेते हैं बाहर से। But and what about this grille, this grille and I should say ये टेपिंग होती है साइड की, या I don't know, I am not getting the right word for it, but Harshit ने ये बाहर से आफ्टर मार्केट लगवाई है और उसको डीक्रोम करवाया हुआ है। आपको गाड़ी थोड़ी सी टिंटेड लगी रही होगी because seeing my finger pointing out at this at this particular area, ये एंड ये डेफिनेटली ये क्वार्टर ग्लास जेट ब्लैक है। रही बात पूरी गाड़ी की, तो सिर्फ जो चार शीशे हैं उसके अंदर आपको फिफ्टी परसेंट फिल्म देखने को मिल जाएगी और जो पीछे का शीशा आपको जेट ब्लैक देखने को मिल जाएगा। ये लीगल नहीं है, but I will advise you if you are a car enthusiast and if you want your car to look good, you should get it done anyhow. तो गाइस अब बात करते हैं इसकी साइड प्रोफाइल के बारे में। इसकी साइड प्रोफाइल अभी हमने टिंटेड ग्लास कवर कर लिए, डी क्रोमिंग कवर कर ली, और रही बात इसके ग्राफिक्स वो भी और एलॉयज भी कवर कर लिए। अब बात करते हैं इसके मिरर्स के बारे में। इसके जो साइड मिरर्स हैं उसके अंदर आपको सेवेंटी कार्बन रैप देखने को मिल जाएगा, जिसके ऊपर ब्लाइंड स्पॉट मिरर्स भी देखने को मिलेंगे। एंड अगेन जैसे कि पूरी कार पे हाईलाइट हो चुकी है रेड की, तो इस गाड़ी के अंदर भी आपको रेड हाईलाइट्स देखने को मिल जाएंगी। तो गाइज अब बात करते हैं अगेन कमिंग आउट, मैं पूरी गाड़ी का इसकी मॉडल इतनी बड़ी है कि मेरे को पूरा राउंड लेना पड़ रहा है इस गाड़ी की मॉडल को एक्सप्लेन करने के लिए। तो गाइज अब बात करते हैं इस स्टिकर की। इस स्टिकर की एक्चुअली ये मीनिंग मुझे भी नहीं पता था, बट ये मुझे हर्षित ने बताया। It means one of the best I think, है ना, Something different.
Something different.
इस, इसका मतलब है समथिंग डिफरेंट और समथिंग यूनिक। और डेफिनेटली अगर आप इस गाड़ी को ज़रा अच्छे एंगल से देखेंगे तो डेफिनेटली आपको लगेगा ये काफ़ी यूनिक है और काफ़ी डिफरेंट है, जो इसके नाम को और जो इसने स्टिकर को वो काफ़ी हद तक जस्टिफाई कर देती है। ओके, तो गाइज अब चलते हैं इस गाड़ी के बैक प्रोफाइल के थ्रू। इस गाड़ी के बैक प्रोफाइल में उतने ही मॉड्स हो रखे हैं जितनी इस गाड़ी के फ्रंट और साइड प्रोफाइल में हो रखे हैं। फ्रंट अगर मैं आपको बैक प्रोफाइल इसकी एक्सप्लेन करूं इस गाड़ी के अंदर, तो सबसे पहले मैं टॉप से शुरू करूंगा। इस गाड़ी के अंदर शार्क फिन एंटीना लगा हुआ है जो custom, I should say not custom but colour car colour painted है, जो इस मॉडल में आपको स्पोर्ट्स मॉडल में आई ट्वेंटी की नहीं देखने को मिलता था ट्वेंटी नाइनटीन में। अब का मुझे आइडिया नहीं, but again I will say ये ट्वेंटी नाइनटीन मॉडल है और ट्वेंटी नाइनटीन में Hyundai shark fin antenna sports model में नहीं देती थी। तो मेरे फ्रेंड ने ये आफ्टर मार्केट लगवाया है with same colour matching of the car, of the car's paint actually I should say. अब रही बात स्पॉइलर की, स्पॉइलर एक बहुत ही अच्छी लुक दे रहा है इस गाड़ी को, और स्पॉइलर एक बहुत ही अच्छे कलर में I should say एक एकदम exact more or less the exact colour matching paint में पेंटेड है। और रही बात इसके स्पॉइलर की, तो मैं ये एक फाइबर बेस्ड मतलब I should say एक स्पॉइलर है जो काफ़ी अच्छा, जो अगर मैं आपको थोड़ा सा और पीछे करूँ तो आप देख ही रहोगे काफ़ी अच्छी लुक दे रहा है इस गाड़ी को। अब रही बात इसके पीछे की डिफ्यूज़र की, जिस पे आप चाहते हो कि मैं आऊँ, and definitely I am going to go for it now. इसके अंदर एक कस्टम बॉडी किट इंस्टॉल्ड है फ्रंट पे भी। फ्रंट में आपको इसके अंदर जैसे मैंने आपको बोला था वो कस्टम स्प्लिटर है, और रियर में एक बहुत ही अच्छा डिफ्यूज़र लुक दे रखा है मेरे फ्रेंड ने अपनी कार को। इस डिफ्यूज़र में अगर मैं आपको सजेस्ट करूँ तो ये पूरा बम्पर चेंज नहीं हुआ है, for everyone who is thinking that इस गाड़ी का पूरा बम्पर चेंज हो, हुआ होगा इस चीज़ के लिए, बट नहीं, it's just the part of the bumper only. But फ़र्क ये है कि बम्पर जहाँ पे एंड होता है उस एकदम उसके नीचे ये गाड़ी का जो बॉडी किट है वो पूरी इंस्टॉल करी गई है। इस गाड़ी को नीचे से अगेन मैं सेम चीज़ बोलूँगा, red taping is a must on this car because again red highlights हो रखी हैं हर जगह, तो डेफिनेटली आपको नीचे भी ये रेड हाईलाइट्स देखने को मिल जाएंगी, क्योंकि ये जो बॉडी किट है ये बम्पर के एकदम लोअर पार्ट पे लगी हुई है and it really gives a aggressive stance to the car. और एक बहुत ही अच्छी लुकिंग है when it comes to, जब एक आप रोलिंग शॉट लेंगे इस गाड़ी का, मैं एक ज़रूर डाल दूंगा एक rolling shot which will make you feel that एक गाड़ी काफ़ी हद तक लोअर्ड है, बट इनफैक्ट ये लोअर्ड नहीं है and Harshit is planning soon to get this car lowered. Okay तो गाइस अब मैं आता हूँ इसके थोड़ी सी टॉप प्रोफाइल के उधर। ये जो है इसकी टेल लाइट्स, ये काफ़ी हद तक I should say customized tail lights हैं। आई ट्वेंटी के अंदर ऐसी टेल लाइट्स बिल्कुल भी आपको किसी भी मॉडल में देखने को नहीं मिलेंगी, और मैंने आज तक जितनी मॉडिफाइड आई ट्वेंटीज देखी हैं उनमें तक मैंने हेडलाइट सॉरी टेल लाइट्स नहीं देखी। अब रही बात ये टेप कैसे वर्क करती है और इस पर क्या हो रखा है, I would just request कि आ, मतलब ये जितनी भी इस पर टेपिंग हो रखी है काफ़ी कस्टमाइज्ड लेवल पे हो रखी है, because इसके अंदर काफ़ी कटिंग्स के बाद ये एक ऐसा डिज़ाइन निकल कर आया है जो आपको एक I should say अगर आप दूर से देखें तो आपको एक लेक्सस टाइप फील देगा, जैसे लेक्सस की गाड़ियों में होता है, because L is the logo of Lexus and उनकी जितनी भी कार्स होती हैं उनके अंदर एल मतलब like Lexus type L type D R Ls होते हैं और एल टाइप टेल लाइट्स भी होती हैं। अब रही बात इसके बैजेस की, तो मैंने आपको जैसे ही बताया स्टार्टिंग में गाड़ी डीक्रोम्ड है एंड आपको सिमिलरली जैसे Hyundai आपको, आपको जैसे मैंने आपको फ्रंट में दिखाया था ये सेम आपको देखने को मिल जाएगा। और आप ये टीम सी बी डी का स्टिकर देख रहे हैं तो make sure to follow them on Instagram because they are really good and बहुत अच्छी अच्छी रील्स बना के डालते हैं। And if you really want to be a part of that group do D M us, और not D M us but D M on that group of their Instagram page. अब रही बात इसकी, बात करते हैं आपको इस गाड़ी के अंदर कोई भी बैजिंग देखने को नहीं मिलेगी। I twenty, C R D I और वन पॉइंट सिक्स पता नहीं क्या कुछ नहीं लिखा होता है इस गाड़ी के ऊपर। तो अब हर्षित ने इस पूरी गाड़ी को डी बैच करा रखा है। और रही बात डी बैजिंग से, आपको दूर से देखने में लग रहा होगा कि ये गाड़ी कितनी क्लीन लुकिंग है, और क्लीन लुकिंग के साथ साथ आपको गाड़ी कितनी ही अपीलिंग लगेगी जब ये रोड पे आपको देखने को मिलेगी। अब रही बात थोड़ी सी और नीचे जाऊँ अगर मैं, तो मैं इसकी बात करता हूँ ये पीछे रिफ्लेक्टर्स की। ये रिफ्लेक्टर्स आफ्टर मार्केट रिफ्लेक्टर्स हैं। अगर आप नॉर्मली अभी जैसे गाड़ी स्टैंड स्टिल पे है, गाड़ी की लाइट्स ऑन है, तो आपको एक ऐसा कुछ लुक देखने को मिल जाएगा। बट अगर आप रिवर्स पे डालते हो तो आपको पता है जैसे कि आई ट्वेंटी के अंदर रिवर्स लाइट टेल लाइट में नहीं आती बल्कि उसके रिफ्लेक्टर्स में आती है। अगर आप कोई भी मॉडल लो तो आपको उसके रिफ्लेक्टर में ही नीचे रिवर्स लाइट देखने को मिल जाएगी। तो ये आफ्टर मार्केट रिफ्लेक्टर्स हैं और इसके अंदर आपको वाइट I should say backlight यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। मैं उसका एक शॉट डाल दूंगा बाद में, सो, और एक पिक्चर डाल दूंगा, सो आपको को आप लोगों को आइडिया लग जाएगा कि ये एक्चुअल में रात को और दिन में कितनी ब्राइट है और कितनी अच्छी लगती है दिखने में। ओके, तो गाइज अभी तक तो हमने इसकी पीछे की सारी लुक कवर कर ली है। अब मैं इसके नीचे आता हूँ। ये टिप अब डेफिनेटली आप जितना इस टिप का साइज देख रहे हो ना, ये गाड़ी उतनी ही ज़्यादा लाउड है, इनफैक्ट उससे ज़्यादा लाउड है I should say. इस गाड़ी के अंदर आर्मी ट्रिक्स की ट्रिप लगी हुई है। ये टिप काफ़ी हद तक I should say common नहीं है और आपको मैंने आज तक पर्सनली किसी गाड़ी में नहीं देखी। And this is the first car which like on which I am seeing this tip. आपको अगर इसका लोगो दिखाना हो तो आर्मी ट्रिक्स का logo is just something like this and it's just that ये टिप पहले uh, सीधी लगी हुई थी, but due to some reason जब से हर्षित ने वाल्वट्रॉनिक एग्जॉस्ट लगवाया उसके बाद इस टिप की फिटिंग थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, but otherwise it's just a like massive tip. और अगर मैं आपको नीचे से इसका एक शॉट दिखाऊं तो this is how it looks. इस गाड़ी के साउंड डेफिनेटली आप लोग सुनना चाहते होंगे कि गाड़ी साउंड कैसा करती है। अगर इस गाड़ी के अंदर इतना ही सारा सामान लगा हुआ है तो definitely again wait till the end of the video, मैं डेफिनेटली एक रोलिंग शॉट इस गाड़ी का ज़रूर डालूंगा। तो गाइज अब चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। ओके, तो गाइज अब हम चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। लाइक like, uh, जैसा साइड पैनल्स हैं ये कुछ अभी के लिए तो ऐसे ही हैं, but I I know that मेरा फ्रेंड ऐसा नहीं है जो इनको स्टॉक रहने दे, तो definitely these are really going to get change soon. Again ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा पुरानी नहीं है। And again I will just say look at the seat covers guys, ये custom made design seat covers हैं जिनके अंदर आपको एक bucket fit I should say देखने को मिल जाएगी। और रही बात इसके स्ट्राइप्स की, अगर मैं देखूँ तो आपको बहुत ही ज़्यादा appealing racing kind of stripes, एक रेसिंग काइंड ऑफ वाइब आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाएगी। Because again जैसे मैंने आपको बोला, अब इसका इंटीरियर पूरा ही इस सीट कवर के थीम में होने वाला है, जिसकी वीडियो मैं बिल्कुल आप लोगों के लिए ज़रूर बनाऊंगा। एंड ये बात तो रही उसके सीट कवर्स की। और आपको इस गाड़ी के अंदर बेसिक बेसिक मॉड्स में देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि सेवेंटी मैट्स हो गए अच्छी क्वालिटी के। एंड uh, मैं ब्रांड को इंडोर्स नहीं करूंगा and I don't know the like name of the brand, but definitely these are really good quality mats. अब रही बात इसके इंटीरियर की, the dashboard, I twenty का डैशबोर्ड हैंड्स डाउन बहुत अच्छा है और मुझे तो बहुत पहले से ही पसंद था जब से गाड़ी लॉन्च भी हुई थी। अब रही बात इसकी एक स्टीयरिंग व्हील में आपको सेम चीज़ देखने को मिल जाएगी। अगेन ये एक बहुत ही कस्टम अच्छी सी एक रेड टेपिंग कर रखी है जो एक बहुत ही रेसिंग टाइप अपील दे रहा है और इसके सीट कवर से like as you can see काफ़ी हद तक मैच हो, मैच हो रहा है। और रही बात इसके इंटीरियर की, तो बाकी तो इसकी इसका इंटीरियर काफ़ी ज़्यादा स्टॉक ही है और आपको इस गाड़ी के अंदर बहुत से कूल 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 वगैरह से I should say अच्छे दिखने वाले टॉयज देखने को मिल जाएंगे। मिनियंस हैं, I don't know how many cartoons are there, but definitely Harshit को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। एंड I really think ये गाड़ी को बहुत एक फंकी लुक देते हैं और एक I should say fun loving look देते हैं। बट अब बात करते हैं इसके टॉप पार्ट के बारे में। टॉप पार्ट के बारे में अगर मैं आपको थोड़ा सा और आइडिया दूँ तो इस गाड़ी के अंदर पूरी एक वेलवेट टाइप रूफ हो रखी है, तो एक बहुत ही अच्छा मटेरियल है गाइस ये and it's like a really good fitting. और इस फिटिंग में अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी हद तक आपको कहीं भी मतलब कोई थ्रेड निकला हुआ नहीं दिखेगा, And it's a really good quality work that has been done on this car. And बाकी तो सनवाइजर्स अगेन मैं जैसे मैंने आपको बोला प्लास्टिक अभी तक चढ़ा हुआ है because ये गाड़ी अभी भी काफ़ी हद तक नहीं है और ये गाड़ी ने सिर्फ सात हज़ार किलोमीटर अभी तक पूरे करे हैं। मैं इसके बात करूं इसके एम्बिएंट लाइट्स की, और इसमें काफ़ी हद तक ज़्यादा मॉड्स इंस्टॉल्ड हैं। अगेन ये कलर चेंजिंग एक लाइट है जिसका मैं एक छोटा सा क्लिप आप लोगों के लिए डाल ही दूंगा, and like before the exhaust note definitely. तो गाइज अभी तक तो इस वीडियो के लिए, इस गाड़ी के मॉडल के लिए इतना ही था। I hope आपको ये वीडियो उतनी ही अच्छी लगी हो जितना मुझे इस गाड़ी के बारे में बताना आपको अच्छा लगा है। तो definitely make sure to follow my my like friend Harshit on Instagram, जिसका मैंने आपको इंस्टाग्राम एक छोटा सा मैं जिसकी हाईलाइट दे देता हूँ। इस गाड़ी का कॉन्टेंट उस पेज पे काफ़ी जल्दी आने वाला है and this is the page that you should follow and make sure कि आपको ये गाड़ी के अंदर जितने भी मॉड्स हैं उनके अपडेट्स वहीं के थ्रू और या फिर मेरे थ्रू मिलती रहे। So guys thank you so much for watching this video and make sure कि मैं ऐसा कंटेंट आपके लिए लाता रहूँ। I make and I will also make sure कि अच्छे से अच्छी क्वालिटी की वीडियोस और आपके लिए बनाऊँ, because it's the first time for me that I am doing this and I am a bit nervous and मैं बट मैं फिर भी ट्राई कर रहा हूँ मैं जितनी अच्छी क्वालिटी हो सके आप लोगों के लिए प्रेजेंट कर पाऊँ और अच्छी से अच्छी गाड़ी आप लोगों के लिए ला पाऊँ। Thank you so much guys for watching this video and I will talk to you guys in the next one.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not real.